टीकिट कटा दो फूट का रोय भाजपा विधायक कोपाल इंजनियर का नाम तय होते ही बड़ा भिरोद नमस्कार आप देख रहे हैं मध्य प्रदेश का टोप MP7 News देखिए पूरी खबर सीहोर जिले की आश्टा विधान सभा सीट के लिए भाजपा दुआरा गोशित किये गए प्रत्याशी कोपाल इंजनियर को लेकर पार्टी में बगावत के सब सूर्ख फूट पड़े हैं टिकेट कटने से आहत विधायक रगुनात सीमालवी कारेकरताओं के समक्ष फूट फूट कर रो पड़े टिकेट विद्रन से पार्टी के असंतुष्ट कारेकरताओं ने 25 अक्टूंबर तक चेहरा बदलने की मांग की हैं अन्यता बगावत भी की जा सकती हैं भाजपा उमीद्वारों की पांचवी लिस्ट सामने आने के बाद से गमासान मचा हुआ हैं कई जबों पर का विरोध किया जा रहा हैं तो वहीं मोजुदा विधायकों की टिकेट कटने से भी कई नेताओं में नाराजगी हैं भाजपा ने सीहोर जीरे की आश्टा विधान सभा से वर्तमान विधायत रगुनात मालवी का टिकेट काटते हुए जिला मंचायज अध्यक्ष गोपाल इंजिनियर को अपना प्रत्याशी घोशित किया है इसके बाद से उनका विरोध शुरू हो गया है तीन बार कोंग्रेस के जंडे तले विधान सभा का चुनाव लड़ चुके गोपाल इंजिनियर एक साल पूर्व ही भाजपा में शामिल हुए हैं एसे में उन्हें विधा सभा का टीकिट दिया जाना भाजपाईयों को रास नहीं आ रहा है और उन्होंने वगावत करने का मन बना लिया है गोपाल इंजिनियर को भाजपा का प्रत्याशी बनाय जाने से आहत पार्टी के कार्यकरताओं की आश्टा तहसिल मुख्याले पर दो जगर वेठक आयोज कार्यकरताओं को संब्धित करते हुए विधायक मालवी भाव हो गए नम आखों से कार्यकरताओं को संब्धित करते हुए मालवी ने कहा कि जन संके जमाने से संगठन की सेवा की है फिर भी बाहारी व्यक्ति को लाकर टीकिट दिया इससे बहुत दुखी हूँ विधायक मालवी ने प्रत्याशी गोपाल से का नाम लिया बिना निशाना सात्ते हुए विरोज्यत आया विधायक ने कहा कि इस बार पार्टी ने एसे व्यक्ति को टिकित दिया है जो हमारी विचार धाराते मेल जोल नहीं खाता है इसे यह भी कर सकते हैं कि विचार धारा का ही नहीं विधायक मालवी बीच में फूट फूट कर रोने भी लगे जिनको कारेकरताओं ने धारस बंदाया व्यती धोकर विधायक ने कहा कि मेने जनता जनार्धन के लिए इमानदारी से काम करने का प्रयाद किया है बेटक में भाजपा मेना मंडल अध्यक्ष भगवान सीह, सिद्धीक गंज मंडल अध्यक्ष प्रताव जाड थे विधायक मालवी ने मेडिया से चर्चा के दोरान कहा कि पार्टी ने जो नेर्डने लिया है उससे बहुत आगात पहुचा है संकठन को इस पर दोबारा विचार करना चाहिए भार्टी जनता पार्टी को उसे टिकित देना चाहिए जो कार्यकर्दा वर्षों से काम करता आ रहा है वो पाल इंजिनियर को पार्टी का टिकित दिये जाने से आहत विधायप रगुनाथ सीन मालवी ने कहा कि अब सारा नेर्डने पार्टी के कार्यकर्दाओं को लेना है जल्दी ही वे हतारों कार्यकर्दाओं के साथ नामांकन फार्म भरेंगे उसके बात कारेकरताओं की मनशानुसार जो भी निर्णाई होगा उसके आधार पर आगे की रणनीती तयार की जाएगी अगर पार्टी आला कमान निर्णाई नहीं बदलती है तो फिर हमें भी निर्णाई लेना पड़ेगा आश्टा पुराना बस इस्टेन जेर्ण धर्मशाला में भाजपा कारेकरताओं के दूसरे गुट की बेठक में पुरो भाजपा जिलाद्यक्ष ललित नागोरी ने भी गोपाल सी को टीकिट मिलने पर विरोज जताया नागोरी ने कहा कि सन 1951 से बने भारती जनसन में कारेकरता तैयार किये जाते थे पहले स्वयं सेवप हुआ करते थे फिर विध्यार्ती परिशन और उसके बाद युवा मूर्चा बनता था भारती जनता पार्टी की यही सीड़ी है जिसमें कारेकरता नीचे से लेकर उपर पहुचता है और इस लायक बनता है कि चुनाव लड़ सके शरीवार को भाजपा की आयन निर्णय में पार्टी का स्वरू बदल दिया है बिधान सभा चुनाव में पार्टी ने मूर उद्देश से अलग होकर जुन दिर्णय गोपाल सी को टिकिट देने का लिया है वह गलत है टिकिट की दावेदारी जता रहे केलाश बमाना ने कहा कि भाजपा ने जो दाइत्व सोपा है उसका इमानदारी से निर्वाहन किया है इसके बाद भी पार्टी के शिर्ष नेत्रत्व ने दूसरी पार्टी से आये गोपाल सी को टिकिट दिया है शिर्ष नेत्रतों से सिर्फ इतना पूछना चाहता हूं कि गोपाल सी की एक खुबी बता दे कि जिसके आधार पर टिकिट दिया है इस अउसर बन भाजपा पुर्व मंडल अध्यक्ष मुकेश बड़ जात्या ने कहा कि पार्टी को वापस विचार करना चाहिए खबरों की अधित जानकारी के लिए देखते रहिए हमारे साथ MP7 News